नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पीयूष, आप देख रहे हैं QuestionHour Bharat। आप सबको पता है कि आप जो ये पिक्चरें देखते हैं, चाहे वेब सीरीज़ हो, चाहे नॉर्मल मूवी हो, चाहे कोई थिएटर हो, चाहे कोई नुक्कड़ नाटक हो रहा हो, इनके थ्रू एक मैसेज देने की कोशिश की जाती है। आपके सबकॉन्शियस माइंड में जब तक आप वो पिक्चर, वेब सीरीज़ कुछ भी देख रहे होते हैं तो आपको लगता है कि दुनिया वैसी ही है, सब कुछ वैसा ही चल रहा है और हमें भी वैसे ही एक्ट करना चाहिए, चीज़ों पर वैसे ही रिएक्ट करना चाहिए। तो आप कुछ समय के लिए मान के चल लेते हैं कि आप उस पिक्चर का, उस इन्वायरमेंट का एक किरदार हैं जो आपको पसंद आ जाता है, कोई भी एक कैरेक्टर पसंद आ जाता है, आप उसमें अपने आप को देखने लग जाते हैं। तो आप वैसे ही ज़िंदगी जीना चाहते हैं और इसको एक वेपन की तरह इस्तेमाल किया जाता है पूरी दुनिया में एक मैसेज देने के लिए। चाहे चाहे मार्केटिंग एजेंसीज हों, इसका फ़ायदा उठाती हैं और रियल लाइफ को पिक्चर में कन्वर्ट कर देती हैं और आपको ऐसा लगता है कि हाँ ये तो आम बात है, ये आम ज़िंदगी का हिस्सा जो पिक्चर में दिखाया जा रहा है, ऐड में दिखाया जा रहा है कुछ। अब Bollywood में जैसे ना बोला ना, पॉजिटिव निगेटिव कैसे भी इस्तेमाल किया जा सकता है, तो Bollywood इसका कैसे इस्तेमाल कर रहा है आपको कुछ समय से अच्छे से समझ में अभी तक अगर नहीं आया तो इसको थोड़ा आंख खोल के देखिएगा। और एक Article रितम मांगला द्वारा, आप उसको पढ़िएगा, अच्छे से पढ़िएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। हर मूवी के रेफरेंस लेके बताया गया कि किस मूवी में क्या किया गया है। हाल में आप देखते आए होंगे PK, oh my God, Sacred Games. अभी Sooryavanshi पे जब बात आई तो अभी रोहित शेट्टी ने अच्छे से जवाब दिया है कि अगर मूवी का प्लॉट ऐसा है कि पाकिस्तान से कोई टेररिस्ट ग्रुप आ रहा है तो हम उसको क्या कास्ट या क्या रिलीजन देंगे? वहाँ Hindu छोड़े हैं किसी भी एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करने के लिए?
नहीं।
वहाँ के इस्लामिक टेररिस्ट तो ऐसे हैं कि हिंदुओं को भी कन्वर्ट करके पहले मुसलमान बनाएंगे, क्योंकि वो एलिजिबल ही नहीं समझते आतंकवाद के भी। वही सोचते हैं कि अगर आतंकवाद भी करना है, जिहाद भी करना है, बम भी फोड़ना है, पहले मुसलमान बनो, एलिजिबल, पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करो, तब आप करोगे। वहाँ के लोग ऐसा करते हैं। फिर रोहित शेट्टी ने उसके बाद कहा कि इतने समय से जो सिंघम मूवी में गॉडमैन एक बाबा का किरदार था, विलन Hindu, ध्रुवा राणाडे Hindu, सारे कैरेक्टर्स Hindu थे, तब तो किसी ने ऐसी आपत्ति नहीं जताई कि गुड Hindu बैड Hindu, जैसे गुड मुस्लिम बैड मुस्लिम या टेररिस्ट मुस्लिम ऐसा कुछ। तो अचानक से ये सब क्वेश्चन क्यों आ रहे हैं जब मुसलमान को, या मुसलमान क्या वो चीज़ अब एक्टिविटी मतलब कुछ पास्ट में घटना हो चुकी है, उसे इंस्पायर होकर कोई पिक्चर बनाई जा रही, तो क्यों कैरेक्टर के साथ खेल खेला जैसे जय भीम में खेला गया, क्यों ऐसा किया जाए? सिर्फ इसलिए कि कुछ पर्टिकुलर लोगों को अच्छा लगे, उनके एजेंडा को सूट करे और सेकुलर लोग नाराज़ ना हो और कुछ गिने चुने बेवकूफ़ देखने आ जाए हमारे पिक्चर। तो कुछ लोगों को खुश करने के लिए अगर आप एक बहुत बड़े प्लॉट को चेंज कर देंगे कि कुछ लोग सेटिस्फाई हो जाएं, तो वो तो बिल्कुल इनजस्टिस होगा। ठीक वैसे आपको पिक्चरों में आपको एक भावना दी जाती है कि Hindu ढोंगी होता है, Hindu पाखंडी होता है, हवस का पुजारी होता है, हवस का मौलाना नहीं होता, हवस का इमाम बुखारी नहीं होता, है ना। जैसे आपको दिमाग में बैठाया गया, आपने कभी इस बात पे गौर किया पुजारी कैसे जोड़ा गया, जबकि इमाम बुखारी के साथ उसके ऊपर कितने केसेस हैं, उसको अरेस्ट करने की पुलिस की हिम्मत नहीं है। पुलिस पुलिस नोटिस देती है कि हम ऐसा करेंगे तो दंगे भी हो सकते हैं। ये इस पे सब चुप्पी शांत के बैठे हैं। इतने कन्वर्जन्स होते हैं, इतने रेप होते हैं, इतने मर्डर होते हैं रिलीजन के नाम पे, लेकिन अगर उस बात पे कोई उंगली उठा दे तो उंगली उठाने वाला ही गलत है। पहले जैसे चार्ली हेब्डो, किसी ने अगले ने सिर्फ पोर्ट्रेट बना दिया अपनी क्रिएटिविटी, वहाँ पे क्रिएटिविटी के ऊपर कोई सवाल नहीं उठ रहा कि क्रिएटिविटी पे इतनी बाउंडेशन कहते हैं, इतनी रोक, इतना कंट्रोल कैसे है कि किसी का आप मर्डर ही कर दोगे। और यहाँ पे वीरदास INDIA पूरे देश के बारे में, देश के लोगों के बारे में, देश के कल्चर के बारे में इतना कुछ बुरा बुरा, ऐसा लग रहा था कि वहाँ वो गया ही है INDIA की बेइज्जती करने, और इस बात को वो भी कई हद तक जानता था। उस पर अगर किसी ने कुछ बोल दिया तो क्रिएटिविटी पे रोक लग गई। कोई यहाँ राम जी, रामायण, हमारे कल्चर को, हमारे हिस्ट्री को बुरा भला बोल दे, झूठा साबित कर दे, बेइज्जत कर दे हमारे भगवानों को, हम उसके शोज़ को रोक दें अगर, तो रोकने वाला बुरा हो गया, कहने वाला ठीक है। लेकिन वही अगर अपोजिट हो जाए, कोई इस्लाम को, मुसलमान को, मोहम्मद को कोई कुछ कह दे तो सर उस पर बात नहीं होती, गले कटते हैं खाली। देख रहे हैं पैरेलल्स क्या चल रहा है, कौन सा पल्ला भारी तराजू का, लेकिन उसके बावजूद मेजॉरिटी गलत है, Hindu गलत है। खैर ये विक्टिम कार्ड कहते हैं इसको। मैं चाहता हूँ आप Article को अच्छे से पढ़िए, मैं चाहता हूँ आप इन सिनेरियोज़ को तौल के देखा करिए, इनका पाखंड कैसा है। एक चीज़ को मान मत लिया करिए, किसी भी पिक्चर को देखने से पहले अपना एक नोशन मत बना लिया करें कि यही सही है और यही गलत है। जो देख रहा हूँ वो जो दिखाया, जो दिखाने की कोशिश की जा रही है, सिर्फ वही एक पर्सपेक्टिव सही है। अगर आपको लगे भी कि हमारे कल्चर में कोई फॉल्ट है, चाहे आप मुसलमान हैं चाहे Hindu हैं, आप रिसर्च करिए, लोगों से बात करिए, अपने बूढ़े बुज़ुर्गों से बात करिए, उस पर आप रैशनल थॉट प्रोसेस के जैसे ना वार्तालाप करिए कि वाद विवाद करिए कि क्या कंक्लूजन निकले, अगर किताबों में क्या लिखा है, रियलिटी में क्या है, ग्राउंड पे क्या है, हम देख क्या रहे हैं, सुन क्या रहे हैं और दिखाया क्या जा रहा है, तब एक कंक्लूजन पे आई, ना कि किसी की बात मान के। इस वीडियो में इतना मैं चाहता हूँ उसको शेयर करिए, Article को पढ़िए और जैसा आप कमेंट बताइएगा कि आपको क्या लगता है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।